Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम पढ़ेंगे Class 4 की maths workbook chapter 6 the junk seller. तो इसे पढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से NCERT the mind को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड सारे वीडियोस आपके पास समय से पहुंचती रहे। और अगर आपने अभी तक the junk seller chapter नहीं पढ़ा है तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से निकाल के भी इसे पढ़ सकते हैं। तो चलिए Workbook बनाते हैं, आप भी अपना Workbook निकालिए और मेरे साथ साथ बनाना स्टार्ट कीजिए। तो क्या है, money. Fill in the boxes, fill करना है, नीचे जो बॉक्स है उसे फिल करना है। So the different ways to make a rupee. अब देखिए जो, अ, रूपी बनाने का जो एक डिफरेंट तरीका होता है वो आपको नीचे शो किया गया है। Use as few coins as possible, one has been done for you. अब देखिए फ्यू कॉइन्स आपको यूज़ करना है और आपको इस तरह से आपको बनाना है। जैसे कि यहाँ पे है नंबर ऑफ कॉइन्स ऑफ, देखिए यहाँ पे कॉइन्स का नंबर दिया गया है और 1 रुपी, आपको रुपी बनाना है, ठीक है। अब यूज़ ओनली 25, 25 हम अगर यूज़ करते हैं, 25 पैसा, ठीक है, 25 पैसा अगर हम यूज़ करते हैं तो कितने, कितने 25 पैसा होंगे जिससे कि 1 रुपी बनेगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए नंबर दिया हुआ है कॉइन्स का, तो 25, 4 25 अगर हम लेंगे, देखिए 25, 25 और 25, 25, तो 4 होते हैं ना, 4 अगर हम लेंगे तो ये आपका सारे मिलके कितना बन जाएगा, ये 1 रुपीज़ बन जाएगा, ठीक है, 25 पैसा, ठीक है, तो ये आपका 1 रुपीज़ बन जाएगा, ठीक है। तो इसी तरह से बनाएंगे तो ये आपका 100 पैसा मिला के कितना हो गया, ये 1 रुपीज़ बन गया। तो इस तरह से हमें बनाना है। उसके बाद है यूज़ ओनली 10 पैसे, ठीक है, 10 पैसे को हम कितना 10 पैसा लेंगे जो ये 1 रुपीज़ बनेगा। तो देखिए 10 पैसा हम 10 लेंगे, 10 10 करके अगर हम ऐड करते हैं, ठीक है, तो कितना हो जाता है, 1 रुपीज़ हो जाता है। या 10 को हम मल्टी कर देते हैं 10 से, ठीक है, तो वो भी हो जाता है। इस तरह से बनाना है। उसके बाद देखिए जो भी है, जितना भी है, आपको उसी कॉलम में आपको लिखना है नीचे। उसके बाद है यूज़ 50 पैसे एंड 25 पैसे। अब आपको 50 पैसा और 25 पैसे का यूज़ करना है, ठीक है। तो 50 पैसा कितना लेंगे, 50 पैसा हम 1 लेंगे और 25 पैसा 2 लेंगे, ठीक है। देखिए ये आपका हो जाएगा। देखिए जैसे 50 पैसा हम 1 लिए और 25 हम 2 लिए, ठीक है, तो ये कितना हो गया, इसे भी अगर हम ऐड करते हैं तो 100 पैसा हो गया, ठीक है, यानी कि 1 रुपया हो गया, ठीक है, 1 रुपीज़। तो इस तरह से बनाना है। उसके बाद देखिए फिर है यहाँ पे यूज़ ओनली 50 पैसा। 50 पैसा कितना लेंगे, तो 2 लेंगे, 250 पैसा मिला के 1 रुपीज़ हो जाएगा, ठीक है, टू फिफ्टी पैसा मिला के वन रुपीज़। उसके बाद है फिफ्टी पैसा एंड टेन पैसे। ठीक है, तो फिफ्टी पैसे हम कितना लेंगे, फिफ्टी पैसे हम टू लेंगे, ठीक है, और टेन पैसे हम फाइव लेंगे। तो देखिए फिफ्टी पैसे हम टू लेते हैं यहाँ पे, ठीक है, यहाँ देखिए ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव पैसे है, ट्वेंटी फाइव पैसे हम टू लेंगे और टेन टेन हम फाइव लेंगे। ठीक है, तो देखिए ये आपका, ये सारे को अगर हम ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, हंड्रेड पैसे। ठीक है, तो ये भी वन रुपीज़ बन जाता है, यानी कि ट्वेंटी फाइव का हम टू लेंगे और टेन का टेन पैसे फाइव लेंगे, तो ये सारे मिला के वन रुपीज़ हो जाता है। तो इसी तरह से इसे बनाना है। ठीक है, उसके बाद देखिए so the different ways to make fifty rupees. ठीक है, अब फिफ्टी रुपीज़ बनाना है। Use more of the higher value notes one has been done for you. तो आपको यूज़ करना है जो हायर वैल्यू नोट का यूज़ करना है, जैसे कि एक दिया गया है यहाँ पे, है ना। तो यहाँ पे देखिए जैसे कि फिफ्टी रुपीज़ बनाना है, अब आपको use only ten, ten note, ten का नोट हम कितना यूज़ करेंगे जो फिफ्टी होगा, तो टेन टेन का नोट हम फाइव यूज़ करेंगे। देखिए टेन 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 और टेन, ठीक है, यानी कि हम कितना यूज़ कर रहे हैं फाइव, तो ये सारे मिला के कितना हो गया फिफ्टी। तो फिफ्टी रुपीज़ बनाना है ना, यहाँ पे फिफ्टी रुपीज़ है तो यहाँ पे हमें रुपीज़ बनाना है। उसके बाद है तो यहाँ पे देखिए फिर है यहाँ पे use five rupees and twenty rupees. ठीक है, तो यहाँ पे आपको फाइव रुपीज़ और ट्वेंटी रुपीज़ का यूज़ करना है। तो फाइव रुपीज़ हम कितना लेंगे, फाइव रुपीज़ हम टू लेंगे और ट्वेंटी रुपीज़ हम टू लेंगे। ठीक है, तो यहाँ देखिए ट्वेंटी रुपीज़ हम टू लेते हैं, ट्वेंटी ट्वेंटी। ठीक है, उसके बाद फाइव का हम टू लेते हैं, फाइव फाइव, तो ये कितना हो गया सारा मिला के फिफ्टी हो गया। ठीक है, उसके बाद देखिए ऐसे ही है यूज़ फाइव ओनली, अब सिर्फ फाइव का ही लेना है। ठीक है, तो फाइव का हम कितना लेंगे, टेन का नोट लेंगे, टेन का हम फाइव लेंगे, तो हम फाइव का टेन नोट लेंगे। ठीक है, तो फाइव फाइव करके आप अगर टेन बार अगर इसे ऐड करते हैं तो ये आपका फिफ्टी रुपीज़ हो जाता है। ठीक है, तो टेन नोट लेंगे फाइव का फिफ्टी रुपीज़ बनाने के लिए। उसके बाद है यूज़ ट्वेंटी एंड टेन। ठीक है, ट्वेंटी और टेन का यूज़ करना है, तो ट्वेंटी रुपीज़ हम कितना लेंगे, टू लेंगे। ठीक है, और टेन का वन लेंगे। तो यहाँ पे देखिए ट्वेंटी हम टू लेते हैं और टेन का वन लेते हैं, तो ये सारा मिला के फिफ्टी रुपीज़ हो गया। ठीक है, तो इसे इसी तरह से बनाना है सारे को। ठीक है, उसके बाद देखिए अब यहाँ पे है एडिशन ऑफ मनी। तो आपको मनी का एडिशन करना है, ठीक है, ऐड करके बताना है। यहाँ पे देखिए जैसे कि है थर्टीन रुपीज़ और ट्वेंटी फाइव पैसे एंड ट्वेल्व रुपीज़ एट्टी पैसे, ठीक है। तो इसे ऐड करना है, ठीक है, प्लस करके बताना है। तो यहाँ देखिए जैसे कि इधर हम रुपीज़ लिखेंगे, इधर हम पैसे लिखेंगे, दोनों साइड में इस तरह से लिख लेना है। इधर थर्टीन रुपीज़ ट्वेंटी फाइव पैसे हो गया, इधर ट्वेल्व रुपीज़ एट्टी पैसे। अब ये हम सारे को अगर हम ऐड करते हैं तो आपका निकल जाता है ट्वेंटी सिक्स रुपीज़ और फाइव पैसे, ठीक है। तो इसे आप अच्छे से ऐड करके देख लीजिएगा। उसके बाद है यहाँ पे देखिए one twenty five point eighty five और उसके बाद zero point fifty and eighty six point ninety, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए one twenty five point eighty five पैसे हो गया और यहाँ पे फिर आपका ज़ीरो पॉइंट फिफ्टी पैसे और एट्टी सिक्स पॉइंट नाइन्टी, ठीक है, इधर एट्टी सिक्स रुपीज़ और नाइन्टी पैसे हो गया। अब ये सारे को ऐड करते हैं तो टू हंड्रेड थर्टीन रुपीज़ हो गया और ट्वेंटी फाइव पैसे। इसी तरह से यहाँ पे सिक्सटीन रुपीज़ थर्टी फाइव पैसे हो गया। तो यहाँ पे भी हम सिक्सटीन रुपीज़ थर्टी फाइव पैसे और यहाँ पे टू रुपीज़ ज़ीरो ज़ीरो हो गया, इधर ज़ीरो ज़ीरो लिखेंगे हम। उसके बाद देखिए four hundred fifty eight, four hundred fifty eight rupees हो गया, इधर ज़ीरो ज़ीरो कुछ नहीं होगा अगर पैसा में तो हम ज़ीरो ज़ीरो लगाएंगे, ठीक है। अभी इसे हम ऐड करेंगे तो आपका four hundred seventy six point thirty five पैसे इतना निकल गया। उसके बाद है सब्ट्रैक्शन ऑफ मनी। अब सब्ट्रैक्शन करना है, माइनस करना है, ठीक है। तो देखिए हमेशा जो है ना, जो बड़ा नंबर होता है उसमें हम छोटे को माइनस करते हैं। तो यहाँ पे देखिए पहले है four hundred nine rupees twenty five पैसे और nine hundred rupees thirty five पैसे है। तो हम nine hundred rupees thirty five पैसे में हम माइनस कर देंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे, ठीक है, four hundred nine point point twenty five को, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए इतना है। उसके बाद हम इसमें सब्ट्रैक्ट कर देते हैं four hundred nine point twenty five पैसे को, तो आपका इतना निकल जाता है, ठीक है। तो इसे आप अच्छे से माइनस करके आप देख लेंगे। उसके बाद है यहाँ पे twenty five point zero zero, ठीक है, और one hundred thirty three point seventy. तो one hundred thirty three point seventy में हम ट्वेंटी फाइव और पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो इतना हम माइनस करेंगे तो one hundred eight point seventy निकल जाता है। उसके बाद three hundred three rupees seventy five, ठीक है। अब इसमें माइनस ज़ीरो पॉइंट फिफ्टी, तो यहाँ पे हम थ्री रुपीज़ सेवेंटी फाइव में हम ज़ीरो पॉइंट फिफ्टी को माइनस करेंगे तो थ्री पॉइंट ट्वेंटी फाइव निकल जाएगा।
ठीक है, इसी तरह से बनाएंगे। उसके बाद है आपका फिल इन द ब्लैंक्स। अब इसे भरना है तो टू फिफ्टी पैसे कॉइन्स मेक वन रुपीज़। तो देखिए जो है ना फिफ्टी पैसे, कितना फिफ्टी पैसे को मिला के वन रुपीज़ बनता है, तो टू को मिला के बनता है। तो देखिए फिफ्टी और इसमें हम फिफ्टी ऐड करेंगे तो दोनों को मिला के कितना हो जाएगा, हंड्रेड, हंड्रेड पैसा यानी कि वन रुपीज़ बनता है। ठीक है, उसके बाद इसी तरह से है। अब ट्वेंटी फाइव पैसे, कितने ट्वेंटी फाइव पैसे को मिलाएंगे जो वो वन रुपीज़ बनेगा, तो फोर को मिलाएंगे, फोर ट्वेंटी फाइव पैसे मिलके वन रुपीज़ बनेगा। ट्वेंटी पैसे कॉइन्स मेक वन रुपीज़, तो ट्वेंटी पैसे को कितना मिलाएंगे, फाइव ट्वेंटी पैसे मिला के वन रुपीज़। इसके बाद टेन पैसे कॉइन्स मेक वन रुपीज़, तो टेन, तो टेन टेन पैसे, टेन टेन पैसे मिला के वन रुपी बनेगा। इसके बाद हंड्रेड है, तो यहाँ पे देखिए पैसे, पैसे मेक वन रुपी। अब कितना पैसा मिला के वन रुपी बनता है, तो हंड्रेड पैसे मिला के वन रुपी बनेगा। टेन पैसे विल मेक फिफ्टी पैसे। ठीक है, तो अब फिफ्टी पैसे बनाना है तो कितना फिफ्टी पैसा, यानी कितना हम जो है टेन लेंगे, टेन पैसा कितना लेंगे जो फिफ्टी पैसा बनेगा, तो फाइव लेंगे। तो टेन टेन हम फाइव लेंगे अगर, तो आपका फिफ्टी पैसा बनता है। ठीक है, इसके बाद है ट्वेंटी फाइव पैसे कॉइन्स विल मेक टू रुपी। अब देखिए कितना ट्वेंटी फाइव पैसे का कॉइन मिला के टू रुपी बनाता है। तो देखिए वन रुपी बनाने के लिए फोर ट्वेंटी फाइव रुपी चाहिए, ट्वेंटी फाइव पैसे चाहिए वन रुपी बनाने के लिए, तो टू रुपीज़ बनाने के लिए कितना चाहिए, एट चाहिए, इसका डबल कर देंगे। ठीक है, एट ट्वेंटी फाइव पैसे मिला के टू रुपी बनाएगा। ठीक है, उसके बाद देखिए इसी तरह से बना लेंगे। अब यहाँ पे है कि थ्री फिफ्टी पैसे coins are changed for twenty five coins, you will get six twenty five coins for them. तो देखिए इसमें कहा जा रहा है कि फिफ्टी पैसे, थ्री फिफ्टी पैसे हैं, अगर हम उसे चेंज करते हैं ट्वेंटी फाइव पैसे में तो वो कितना हो जाएगा। अगर फिफ्टी पैसे हमारे पास थ्री फिफ्टी पैसे हैं, ठीक है, अगर हम उसे ट्वेंटी फाइव में अगर हम इसे चेंज करते हैं ट्वेंटी फाइव पैसे में तो कितना हो जाएगा। तो देखिए ट्वेंटी फाइव का अगर हम करते हैं तो ये सिक्स हो जाएगा। ठीक है, ऐसे करके हम देख लेते हैं। तो देखिए ट्वेंटी फाइव हम सिक्स लेंगे तभी तो ये फिफ्टी पैसा थ्री फिफ्टी पैसा यानी कि वन रुपी वन फिफ्टी हो जाएगा। ठीक है, वन रुपीज़ फिफ्टी पैसे हो गया आपका। फिफ्टी पैसे अगर थ्री फिफ्टी पैसे अगर लेते हैं तो ये मिला के कितना हो गया आपका वन रुपीज़ फिफ्टी पैसे, इतना हो गया। अब इतना बनाने के लिए हमें सिक्स ट्वेंटी फाइव पैसे लेना पड़ेगा। ठीक है, तो हम यहाँ पे six twenty five coins for them. ठीक है, इस तरह से बनाएंगे। उसके बाद देखिए इसमें है Anil gave two fifty paise coins and three twenty five paise coins to his friend. Anil ने फिफ्टी पैसे कॉइन्स और ट्वेंटी फाइव पैसे कॉइन्स अपने फ्रेंड को दिया। तो अनिल गेव रुपीज़, अगर हम रुपीज़ में निकालते हैं तो वो कितना रुपीज़ अपने फ्रेंड को दिया, ठीक है। फिफ्टी पैसे का टू कॉइन्स है, देखिए फिफ्टी पैसे का टू कॉइन्स है, ठीक है। और उसके बाद थ्री ट्वेंटी फाइव पैसे हैं, थ्री ट्वेंटी फाइव पैसा है, ठीक है। तो यहाँ देखिए ट्वेंटी फाइव थ्री है, तो ये दो फिफ्टी यहाँ पे दो मिला के कितना हो गया, ये टू फिफ्टी फिफ्टी मिला के तो ये वन रुपीज़ हो गया, ठीक है। उसके बाद ये ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव मिला के कितना हो गया, सेवेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव पैसा, ठीक है। तो सेवेंटी फाइव पैसा ये बन गया। उसके बाद ये कितना अगर हम इसे ऐड करते हैं तो ये आपका वन रुपीज़ सेवेंटी फाइव पैसे इतना बन जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे वन पॉइंट सेवेंटी फाइव, इतना वो अपने फ्रेंड को दिया। Sunil had two twenty rupee notes and three ten rupee notes, he has, तो कितना दिया वो रुपीज़ इन ऑल, टोटल उसने कितना दिया, देखिए two, Sunil had two twenty rupee, ठीक है, टू ट्वेंटी रुपी है, टू है, ठीक है, ट्वेंटी रुपी टू है, and three ten rupee notes, और थ्री टेन रुपी नोट है, तो हम थ्री यहाँ पे टेन रुपी नोट है। इस तरह से आप ऐड करेंगे तो आपको इजीली आप सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप करके देखेंगे तो टोटल को अगर हम ऐड करते हैं तो कितना हो जाता है, तो four five six seven, seventy, ठीक है। तो यानी कि वो सेवेंटी रुपी टोटल को मिला के सेवेंटी रुपी होता है, तो यहाँ सेवेंटी लिखेंगे, ठीक है। इस तरह से बना लेंगे। उसके बाद देखिए फिर यहाँ पे है कि what three notes may you use for paying thirty five. तो देखिए हम थर्टी फाइव के लिए कौन कौन से थ्री नोट्स का यूज़ करेंगे थर्टी फाइव पूरा करने के लिए। तो टेन रुपीज़ का लेंगे, टेन रुपी का वन नोट, ट्वेंटी का हम वन नोट लेंगे और फाइव का, ठीक है। तो देखिए टेन, ट्वेंटी और फाइव, तो ये कितना हो गया थर्टी फाइव। तो थर्टी फाइव हमें लाना था, तो थर्टी फाइव के लिए हम ये सारे नोट को नोट का यूज़ करेंगे, ठीक है। उसके बाद है कि Raghav gave two hundred rupees note, one fifty rupees note and two fifty paise coins to the shopkeeper. Raghav ने हंड्रेड रुपीज़ का नोट, टू हंड्रेड रुपीज़ का नोट दिया और वन फिफ्टी रुपीज़ का नोट दिया और टू फिफ्टी पैसे कॉइन्स दिए शॉपकीपर को। तो ही गेव, उसने कितना दिया टू द शॉपकीपर, तो कितना दिया टोटल, तो टोटल अगर हम निकालते हैं तो देखिए हम इस तरह से निकालते हैं। राघव ने, राघव गेव टू हंड्रेड रुपीज़, तो हंड्रेड रुपीज़ का नोट कितना दिया उसने, टू दिया, ठीक है। उसके बाद वन फिफ्टी रुपी, फिफ्टी रुपी का वन दिया, ठीक है। उसके बाद देखिए एंड टू फिफ्टी पैसे और टू फिफ्टी पैसे दिया, तो देखिए इतना में उसने कितना दिया, ये टोटल हो गया आपका 250, ठीक है, और उसने 250 पैसे दिए, ठीक है। तो 250 पैसे मिला के कितना हो जाएगा, वन रुपीज़ हो जाएगा। तो यानी कि 251 टोटल उसने 251 शॉपकीपर को दिया, ठीक है। उसके बाद देखिए, उसके बाद है कन्वर्सन ऑफ रुपीज़, पैसे। अब कन्वर्जन करना है। अब देखिए इसमें आपको सेवन रुपीज़ को पैसे में बदलना है, सेवन रुपीज़ टू पैसे। तो सेवन और, और हम इसे मल्टी कर देंगे हंड्रेड से, ठीक है। हंड्रेड से मल्टी करने के बाद ये सेवन हंड्रेड पैसे हो गया, ठीक है। सेवन हंड्रेड पैसे मिला के कितना हो गया, सेवन रुपीज़। तो इसे हमें चेंज करना है। उसी तरह से nine point fifty, nine rupees fifty पैसे को हम चेंज करेंगे। तो देखिए नाइन पॉइंट फिफ्टी और मल्टी कर देंगे हंड्रेड से, तो नाइन फिफ्टी हो गया, ठीक है, नाइन रुपीज़ फिफ्टी पैसे इस तरह से निकल गया। और इसमें भी one hundred thirty rupees twenty पैसे, ठीक है। अब इसे one hundred thirty point twenty multi करेंगे हंड्रेड से, तो आपका इतना निकल गया। इसके बाद है forty five point twenty five to पैसे, तो forty five point twenty five multi कर देंगे हंड्रेड से, तो हंड्रेड से करने के बाद आपका निकल जाता है इतना, ठीक है, इतना पैसे, four thousand five hundred twenty five, ठीक है। तो इसी तरह से ये सारे को मिला बना लेंगे हम, सब सारे को हम हंड्रेड से मल्टी कर देंगे, ठीक है। तो इस तरह से आपका चेंज हो जाएगा। उसके बाद है कन्वर्जन ऑफ पैसे रुपीज़। अब देखिए convert the following to rupees, अब इसको हमें रुपीज़ में कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए सिक्स थाउजेंड थ्री हंड्रेड पैसे हैं। अब इसे हम रुपीज़ में कन्वर्ट करेंगे तो कैसे करेंगे, तो इसमें हम डिवाइड करेंगे इसे हम, ठीक है। सिक्स थाउजेंड थ्री हंड्रेड को डिवाइड कर देंगे हंड्रेड से, तो ये आपका निकल जाएगा सिक्सटी थ्री रुपीज़, ठीक है। अब एट थाउजेंड पैसे को, तो एट थाउजेंड और डिवाइड करेंगे हंड्रेड से, तो ये आपका एटी रुपीज़ बन जाएगा। उसके बाद two thousand six hundred seventy five पैसे, तो इसे हम हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो आपका ट्वेंटी सिक्स पॉइंट सेवेंटी फाइव पैसे इतना बनेगा। One thousand ten thousand five hundred fifty पैसे, ठीक है। अब इसे हम डिवाइड कर देंगे हंड्रेड से, टेन थाउजेंड फाइव हंड्रेड फिफ्टी को डिवाइड करेंगे हंड्रेड से, तो ये आपका कितना बन जाएगा, ये देखिए आपका इतना बन जाएगा वन हंड्रेड फाइव पॉइंट फिफ्टी पैसे, ठीक है। तो इसी तरह से सारे को डिवाइड कर लेंगे तो आपका ये निकल जाएगा। इसके बाद है do it mentally and write the answer. Mentally इसे सॉल्व करना है और लिखना है इसका आंसर।
तो देखिए इसे आपको अपने माइंड अच्छे आपके अपने दिमाग से आपको सॉल्व करना है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे थ्री और यहाँ पे ये वाला जो सिंबल है इसे हम एट द रेट बोलते हैं, ठीक है। अगर इस टाइप का सिंबल आता है थ्री एट द रेट और सिक्स है तो इसे हम करेंगे मल्टी, ठीक है। तो थ्री सिक्स जा कितना हो जाएगा एटीन, या आप अगर सिक्स थ्री जा भी पढ़ सकते हैं, सिक्स थ्री जा एटीन, ठीक है। तो यहाँ पे हम एटीन लिखेंगे और उसके बाद ऐसा कहीं भी अगर आ जाता है तो आप इस तरह से ही बनाएंगे। यहाँ पे देखिए फाइव एट द रेट ट्वेंटी तो कितना हो जाएगा हंड्रेड। फाइव को अगर हम ट्वेंटी बार अगर हम पढ़ते हैं या ट्वेंटी फाइव जा तो कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव जा कितना हो जाएगा हंड्रेड। इसके बाद three at the rate seventy two, तो मल्टी करते हैं तो टू हंड्रेड सिक्सटीन निकलता है। तो आप सारे को मल्टी करके अच्छे से देख लेंगे। इसके बाद six at the rate twenty five तो वन हंड्रेड फिफ्टी, ठीक है। उसके बाद देखिए two at the rate thirty three तो sixty six, eight at the rate twenty one hundred sixty, ठीक है। तो आज हम इतना ही पढ़ेंगे, इससे आगे मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। तो ये बहुत ही लंबा चैप्टर है, आप इसे बार बार अच्छे से पढ़िए, अच्छे से सॉल्व कीजिए, ठीक है। और जहाँ कहीं भी आपको परेशानी हो रही हो तो आप मुझसे कमेंट के द्वारा भी पूछ सकते हैं। और अगर आपको मेरा पढ़ाना अच्छा लगा हो तो मेरे channel N C E R T the mind को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे सारे वीडियोज़ आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए मिलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.